59 ऐप बैन के बाद PUBG समेत 275 चीनी ऐप हो सकते हैं बैन, सरकार ने बनाई लिस्ट। अभी कुछ दिन पहले ही भारत ने चीन के 59 ऐप बैन किए थे और अब सरकार ने फिर से चीन के और 275 ऐप की लिस्ट बना ली है। इस लिस्ट में गेमिंग ऐप PUBG भी है। इसके अलावा शाओमी का जिली, ई कॉमर्स दिग्गज अलीबाबा का अली एक्सप्रेस और टिकटॉक के मालिकाना हक वाली कंपनी बाइट डांस के रेसो और you like app भी शामिल है। अनुमान के मुताबिक भारत में चीनी इंटरनेट कंपनियों के करीब 30 करोड़ यूनिक यूजर्स हैं। लिस्ट बनाकर सरकार चेक कर रही है कि ये ऐप किसी भी तरह से राष्ट्रीय सुरक्षा या लोगों की निजता के लिए खतरे का सबब तो नहीं बन रही है। अगर कोई अनियमितता सामने आती है तो हो सकता है कि चीन के बैन ऐप्स की लिस्ट और भी लंबी हो जाए। इस डेवलपमेंट से जुड़े एक शख्स ने बताया कि सरकार इन सभी 275 ऐप को या इनमें से कुछ को बैन कर सकती है, लेकिन अगर कोई अनियमितता नहीं पाई जाती है तो कोई ऐप बैन नहीं होगी। अगले साल 6% रह सकती है GDP। corona virus के चलते इकोनॉमी की खराब हालत पर सरकार द्वारा उठाए गए कदमों का असर अगले साल देखने को मिलेगा। GDP में फिलहाल आया संकुचन 2021 में खत्म हो जाएगा और ये 6% तक जा सकता है। ये बात देश के प्रमुख अर्थशास्त्रियों और इंडस्ट्री लीडर्स ने एसोचैम द्वारा आयोजित webinar economic outlook post pandemic में कही है। वहीं आदित्य बिरला ग्रुप के प्रेसिडेंट और चीफ इकोनॉमिस्ट अजीत रानाडे ने कहा कि पिछले 3 महीनों में लॉकडाउन की वजह से इकोनॉमी को काफी नुकसान हुआ है। वित्त वर्ष की पहली तिमाही में 15% की गिरावट रही है। विदेशी निवेशकों ने भारतीय बाजारों से 16 बिलियन डॉलर की निकासी की है। इस अवधि में घरेलू निवेशकों ने निवेश जारी रखा और स्टॉक मार्केट में करीब 90,000 करोड़ रुपए वापस आए हैं। रानाडे के मुताबिक कई कारणों से वित्त वर्ष 2022 में कम से कम 6% की दर से तेज रिकवरी होगी। कोरोना काल में सोना चांदी से ज्यादा रिटर्न लकड़ी में। दुनिया भर की अर्थव्यवस्थाएं corona virus महामारी और अमेरिकी चीन तनाव से बाहर निकलने के लिए संघर्ष कर रही हैं और निवेशक सोने और चांदी में जमकर निवेश कर रहे हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक चीज इन दोनों बहुमूल्य धातुओं से भी ज्यादा रिटर्न दे रही है, वो है लकड़ी यानी वुड। अप्रैल की शुरुआत से लंबर फ्यूचर्स दोगुना हो चुका है और इस साल सबसे बेहतर प्रदर्शन करने वाले रॉ मटेरियल है। हैरानी की बात यह है कि इसने सोने और चांदी जैसे बहुमूल्य धातुओं को भी पछाड़ दिया है, जिन्हें परंपरागत तौर पर निवेश का सबसे सुरक्षित ठिकाना माना जाता है। अब इसकी वजह भी जान लीजिए। लॉकडाउन और घर तक ही सीमित रहने की पाबंदियों के कारण बिल्डिंग्स मटेरियल्स की मांग में कमी की उम्मीद की जा रही थी। घरों में फंसे उत्तरी अमेरिका के लोगों ने सोचा कि क्यों ना घरों को ही रेनोवेट कर दिया जाए। इससे अचानक आपूर्ति पर दबाव आने लगा और कीमतें बढ़ने लगी। कोरोना काल में रुला सकती है महंगाई।
आर्थिक विशेषज्ञों का मानना है कि लॉकडाउन में काफी कुछ ढील दिए जाने के बावजूद कल कारखानों में गतिविधियां उनकी क्षमता के अनुरूप शुरू नहीं हो पाई हैं। ऐसे में मांग के अनुरूप आपूर्ति नहीं बढ़ने से रोजमर्रा के इस्तेमाल की चीजों के दाम बढ़ सकते हैं और खुदरा महंगाई 7% से भी ऊपर निकल सकती है। जून 2022 में कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पर आधारित खुदरा मुद्रास्फीति यानी रिटेल इन्फ्लेशन 6.09% रही। हालांकि Ministry of Statistics and Programme Implementation ने स्पष्ट किया है कि ये आंकड़े बाजार से जुटाए गए सीमित आंकड़ों पर बेस्ड हैं।
ok credit, भरोसा व्यापार का।